नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। जब से महाराष्ट्र में Eknath Shinde की सरकार बनी है उसके बाद से जुबानी जंग का दौर लगातार जारी है। Eknath Shinde का ये या फिर uddhav ठाकरे का ये लगातार जुबानी जंग जो है देखने के लिए मिल रही है और devendra fadnavis भी एक मौका जो है जुबानी जंग का या फिर जुबानी तंज का नहीं छोड़ते नजर आते हैं। और एक बार फिर महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने Shiv sena पर जोरदार हमला बोला है। फडणवीस ने इस बार बीएमसी चुनाव में एक तरफ जहां जीतने का दावा किया है, वैसे ही विपक्ष पर हमला भी बोला है और ये कहा है कि अब मुख्यमंत्री घर पर नहीं बैठेंगे और ना ही बैठने देंगे। उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने Shiv sena पर हमला करते हुए कहा कि अब मुख्यमंत्री घर पर नहीं बैठेंगे और ना ही आप लोगों को बैठने देंगे। इस बार बीएमसी पर BJP और Shiv sena का भगवा लहराएगा, लेकिन असली Shiv sena का, जो कि Eknath Shinde के नेतृत्व में है। फडणवीस ने आगे कहा, हमने पिछली बार भी अपना मेयर बना सकते थे, हमने पीएम Modi के नेतृत्व में एम जो है एम एस आर रीजन में तीन लाख करोड़ का काम किया। वहीं तीन महीने के अंदर धारावी पूर्ण विकास पर भी काम होगा। डेप्यूटी सीएम जो है devendra fadnavis ने आगे कहा, हमें Mumbai विकास लीग शुरू करना है, हमें आने वाले महीनों में बहुत मेहनत करनी है। Mumbai महानगर पालिका चुनाव को लेकर Mumbai जो है महानगर पालिका इस वक्त भ्रष्टाचारियों से भरा हुआ है। हमें इन लोगों से Mumbai महानगर पालिका को मुक्त करवाना है। आम लोगों के लिए Mumbai महानगर पालिका में कभी कोई काम नहीं किया गया। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आता है वैसे वैसे एक डायलॉग फिक्स हो जाता है और Mumbai के और Mumbai को महाराष्ट्र से अलग करने की साजिश भी शुरू हो जाती है। कौन Mumbai को महाराष्ट्र से अलग कट रहा है कट रहा है उन्होंने कहा, Mumbai को महाराष्ट्र से अलग किसी का बाप भी नहीं कर सकता है। बाला साहब ठाकरे के सपने को पूरा करने का काम BJP करेगी। फडणवीस ने पूर्व सीएम uddhav thackeray का नाम लेते हुए जो है नाम नहीं लेते हुए यानी इनडायरेक्टली निशाना साधते हुए कहा, दिल्ली के सामने झुके, सोनिया गांधी के सामने झुके, हम महाराष्ट्र के विकास के लिए दिल्ली जाएंगे। वहीं Mumbai BJP अध्यक्ष Ashish Shelar ने डेप्यूटी सीएम devendra fadnavis की तारीफ के कसीदे पढ़े। एक कार्यक्रम में Ashish Shelar ने फडणवीस की तुलना बॉलीवुड अभिनेता अमिताभ बच्चन से कर दी। शेलार ने कहा, devendra fadnavis पर अमिताभ बच्चन के फिल्म का डायलॉग एकदम फिट बैठता है। हम जहां खड़े हो जाते हैं लाइन वहीं से शुरू हो जाती है। devendra fadnavis आप जहां खड़े होते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है। Ashish Shelar ने खुद को Mumbai BJP का अध्यक्ष बनाए जाने को लेकर कहा, Mumbai के अध्यक्ष पद पर एक ऐसे व्यक्ति को बिठाया है जो Mumbai के एक छोटे से चौल से आता हो।
Ashish Shelar devendra fadnavis की तारीफ करते हुए यही नहीं रुके। उन्होंने कहा, यहाँ तक कि Mumbai के मेट्रो भी devendra fadnavis ने दिया है। शेलार ने कहा कि Mumbai को बुलेट ट्रेन की सौगात केंद्र सरकार ने दी, वहीं Mumbai को Shiv sena ने क्या दिया? भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार और सिर्फ भ्रष्टाचार। वहीं 25 साल में Mumbai महानगर पालिका में एक परिवार की सत्ता है। अब की बार हमें Mumbai महानगर पालिका में आम लोगों की सरकार चाहिए। devendra fadnavis के नेतृत्व में करने के करके रहेंगे। हमें Mumbai जीतना ही है। Ashish Shelar ने डेप्यूटी सीएम devendra fadnavis को आज के महाभारत का कृष्ण तक बता दिया। उन्होंने कहा, devendra fadnavis कृष्ण और सीएम Eknath Shinde कर्ण की भूमिका में है। उन्होंने कहा, अब सभी त्योहारों को उत्साह से मनाया जाएगा, न कि उत्साह में भंग डालने का काम क्या जो है लोगों द्वारा किया जाएगा। उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने अपने बयान दिया और कहा कि हमारी सरकार आने के बाद जो होता है वो सबने देखा। उन्होंने uddhav thackeray को चेतावनी दी कि अब मुख्यमंत्री घर पर नहीं बैठेंगे और आपको घर में भी नहीं बैठने देंगे। devendra fadnavis ने कहा, अब सभी त्यौहार जोश और उत्साह के साथ मनाए जाएंगे। लक्ष्य 2022 Mumbai ने हासिल किया है। भाजपा Mumbai कार्यकर्ताओं की बैठक और नवनियुक्त अध्यक्ष Ashish Shelar और नए मंत्री मंगल प्रभात लोढ़ा का अभिनंदन समारोह आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में फडणवीस बोल रहे थे। इस मौके पर उन्होंने Mumbai नगर निगम चुनाव यानी BMC चुनाव का नारियल भी तोड़ा। उन्होंने तय किया कि वो Mumbai नगर निगम पर भगवा फैलाना चाहते हैं। devendra fadnavis ने कहा कि कल की Mumbai देखी आपने, वही परंपरा, संस्कृति हमारी परंपरा है। हमारी सरकार आने पर क्या होता है सबने देखा। अब सब कुछ जोर से करना है। गणोत्सव जो है, गणेश उत्सव जोर से करना है, नवरात्रि भी जोर शोर से करनी है, दिवाली भी जोर शोर से करनी है, अंबेडकर जयंती भी जोर शोर से और शिव जयंती भी जोर शोर से करनी है। उन्होंने uddhav thackeray को चुनौती देते हुए कहा कि वो अब सब कुछ जोर जोर से करना चाहते हैं। इस अवसर पर हमने दो कार्यकर्ता मंगल प्रभात लोढ़ा और Ashish Shelar को सम्मानित किया। मंगल प्रभात लोढ़ा ने सफलतापूर्वक तीन साल तक Mumbai के अध्यक्ष का पद संभाला। कोरोना के दौरान भी अच्छी गतिविधि हुई। BJP एक दिन भी नहीं बैठी। समाज के सभी वर्गों को विभिन्न मार्चों के माध्यम से एक साथ लाया गया और इस दौरान लोढ़ा ने इस Mumbai भाजपा के एक बहुजन और सार्वभौमिक चेहरा दिया। उन्होंने कहा, उन्होंने Shiv sena की आलोचना करते हुए कहा कि Mumbai नगर निगम भ्रष्टाचार की चपेट में आ गया है। किरीट सोमैया ने भ्रष्टाचार के मामले निकाले, आपकी टीम ने घोटालों को भी निकाला। बंबई में हर साल बाढ़ आती है, Mumbai में वही सड़कें और वही गड्ढे हैं। दूसरे शहरों में सीमेंट की सड़कों में कभी गड्ढे नहीं होते, लेकिन Mumbai में गड्ढे हैं। Mumbai के हालात को बदला जाए, वो यह प्रोजेक्ट पंद्रह साल से चल रहा है। यह परियोजना कुछ लोगों के लिए दूध देने वाली गाय है। उन्होंने कहा कि इस प्रोजेक्ट के जरिए मलाई खाने का काम किया जा रहा है, जिसे अब बंद किया जाएगा और असलियत में लोगों के कल्याण के लिए आगे काम किए जाएंगे। अब आप देख सकते हैं एक बार फिर devendra fadnavis जो है महाराष्ट्र का उप मुख्यमंत्री फॉर्म में नजर आ रहे हैं और devendra fadnavis एक बार फिर दहाड़ते नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारे मुख्यमंत्री घर में नहीं बैठते हैं और ना ही अब लोगों को बैठने देंगे। जोर शोर से सारे त्योहारों को मनाया जाएगा और एक बार फिर से वही पुरानी Mumbai हो जाएगी। Mumbai को।
अलग करने की सोच रखने वालों भी वालों को भी उन्होंने चेतावनी दी कि ऐसा कभी नहीं हो सकता है, क्योंकि Mumbai को कोई किसी का बाप भी अलग नहीं कर सकता है। जो साजिश कर रहे हैं उनके लिए भी एक बड़ा आप देख सकते हैं कि ये बयान था। और साथ ही साथ devendra fadnavis ने uddhav thackeray पर भी तंज कसा। उन्होंने बताया किस तरीके से नई सरकार यानी Eknath Shinde की सरकार आने के बाद बदलाव हुए हैं। बीएमसी चुनाव में भी भ्रष्टाचार को साफ करके बीएमसी में भी भगवा ध्वज लहराने की बात जो है वो devendra fadnavis करते नजर आए और बीएमसी चुनाव को लेकर नारियल भी तोड़ा और जीत के दावे करते नजर आए। devendra fadnavis ने साफ तौर पर कहा कि बीएमसी चुनाव जीतने का उन दावा किया और उन्होंने कहा कि अब जो है शब अब जो है मुख्यमंत्री घर नहीं बैठने वाले हैं और ना किसी को बैठने देंगे। बीएमसी पर भी BJP और Shiv sena का भगवा लहराएंगे, लेकिन वो असली Shiv sena होगी जो कि शिंदे के नेतृत्व में है। हमने पिछली बार भी अपना मेयर बना सकते थे, पीएम Modi के नेतृत्व में एम, जो है एमएसआर रीजन में तीन लाख करोड़ का भी काम शुरू किया। वही तीन महीने के अंदर धारावी पुनर्विकास का भी हमने काम जो है वो हम करेंगे। डेप्यूटी सीएम ने आगे कहा कि हमें Mumbai विकास लीग शुरू कर दी है, हमें आने वाले महीनों में बहुत मेहनत करना है। और उन्होंने साथ ही कहा कि Mumbai जो बीएमसी चुनाव होने वाले महा जो नगर पालिका है इसमें भ्रष्टाचारियों से भरा हुआ है और इसे अब खत्म करना है, इसमें से भ्रष्टाचार को हटाना है, भ्रष्टाचार को अब जो है खत्म करना है। उन्होंने कहा कि जब नजदीक आएंगे चुनाव तो सिर्फ डायलॉग का जो है फिक्स होता है कि महाराष्ट्र से अलग करने की साजिश हो रही है और Mumbai को महाराष्ट्र से अलग जो है कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि Mumbai को महाराष्ट्र से अलग किसी का बाप भी नहीं कर सकता है। बाला साहब के ठा, ठाकरे के सपनों को पूरा करने का काम BJP ही करे। देख सकते हैं किस तरीके से जो है uddhav thackeray का नाम लिए बिना उन पर तंज कसे गए। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि uddhav thackeray या फिर Shiv sena की प्रतिक्रिया इस पर क्या कुछ रहती है। फिलहाल के लिए हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मुद्दा क्या था और अब इस पूरे मामले पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।